बच्चा, अल्ला के नाम पे तेदे कुछ में क्या है? खाना खाना? दो दिन से कुछ खाये नहीं, तेदे बेटा मेरे दादजी ने एक साल से कुछ नहीं खाये बैसे इधर कोई दूशा मंदिर है? मंदिर उधार है और मस्चित उधार लेकिन मंदर तो बंद है भगवान के नाम पर देदे कुछ अब पंडीत जी हो ना नहीं बेटा मैं पंडीत नहीं हूँ लगता आप खलट जगह आघा है यह गलट जगह है नहीं जगह तो सही है आप गलती से आँगा है, मंदिर अगली वाली गली में है ये क्या फिर्ट? ये मस्जिद है, अल्ला का दर्बारत यहां क्या होता है? जैसे मंदिर में आप भगवान की पूजा करते हैं, वैसे ही मस्जिद में अल्ला की अबादत करते हैं आप कौन हो? मैं यहां का मौलवी हूँ मौलवी मतलब तोसे मंदिर में बंडित होते हैं वैसे मस्जिद में मौलवी होते हैं तो आप दोनों सेम हो हाँ मतलब एक तरीके से कह सकते हैं आज मेरे दादा जी की बरसी है आप प्लीज यह खाना का लीजी मैं क्यों? क्यों क्या मस्जिद के पंडित हो न? नहीं बेटा यह खाना मेरे लिए नहीं है बता है यह खाना दादा जी के लिए आप यह खाना इधर खाओगे उन्हें वाब बटर जिकन मिलेगा उन्होंने एक साल से कुछ नहीं खाए अब प्लीज यह खाना खाएजे बेटा तुम मंदित क्यों नहीं चले जाते है मैं गया था मैंने बहुत धूंडा माप पुरी भी नहीं था बेटा जो काम पंडित कर सकता है वो मौलवी नहीं कर सकता अभी आप इन्हें तो कहा क्या आप दुन सेम हो खाना ही तो खाना है इसमें लड़्डू भी है अब आप समझ क्यों नहीं रहे हो पंडित और मौलवी सेम होके भी अलग है आप अल्ला के नाम पे खा सकते है फर्स करो मैंने खा लिया फिर भी तुम्हारे दादा जी को नहीं मिला तो अब क्या पंडित जी से कम पावफोलो तुम्हारा काम मंदिर में हो सकता यहां नहीं क्यों मंदर और मजजित में क्या फर्क है तुम किस भगवान को मानते है शिव जी तो शिव जी की पूजा करने के लिए तो आप इतने स्वार के सो कि भगवान और अल्ला से मिलाट जैसे मेरा नाम रहुल है मम्हें मेरे को दिक्कु बलाते है पापा मेरे को रुकि बलाते है मेरे दोस्मे को रहुलाते लेकिन हूतों मेए marche वैसे ही शिव जी अल्ला हनुमान सब से मी है लेकिन यहां सिर्फ अल्ला मिलते हैं अल्ला से मर्जिद में मिलते हैं यह अल्ला तो सारे जहान में मिलते हैं इस चड़क में? हाँ मॉल में? हाँ सब्जी बजार में? हाँ मंदर में भी? हाँ भाई तो फिर मेरी बात सुनेंगे बिलकुल सुनेंगे तो अगर अल्ला मेरी बात सुनने को थैया रहे तो आप क्यों नहीं सुन रहे हैं कौन सा लड्डू है? मेरे दादर जी बिया मेशे लड्डू से इश्रू करते थे और ये दक्षना नहीं बेटा ये किसी घरीब को दे रहे हैं ओके बाए उम्र जैनत कभी कुछ ऐसा न सिखा पाई वो सच्चाई जो भूली आँखों में दिठाए पंडिक जी ने क्या कहा? बिस्म लाहिर प्रेमान निर्रहीम लाहू तुम कहा गए थे? दाजाजी को खाना के लाने?